नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel Jharkhand education में आपका स्वागत है। वर्ष 2019 के क्वेश्चन बैंक का सॉल्यूशन हम लोग कर रहे हैं। सॉल्यूशन का ये Part-3 है। इस पार्ट में हम लोग सेक्शन बी के बाकी क्वेश्चंस को देखेंगे। Question number 7, write an algorithm to count total number of nodes in a linked list. किसी लिंक्ड लिस्ट में कितने नोड हैं इसे काउंट करने का आपको एल्गोरिदम लिखना है। इसका एल्गोरिदम मैं बताऊं उससे पहले हम लोग लिंक्ड लिस्ट को थोड़ा सा जान ले। यहां पर आपके सामने जो है एक लिंक्ड लिस्ट है। लिंक्ड लिस्ट क्या होता है? लिंक्ड लिस्ट जो होता है वो कलेक्शन ऑफ नोड होता है, कुछ नोड का कलेक्शन होता है और ये नोड आपस में क्या होते हैं, एक दूसरे से लिंक होते हैं और इसे कहा जाता है लिंक्ड लिस्ट। तो किसी लिंक्ड लिस्ट में कितने नोड है इसे फाइंड आउट करने के लिए हम लोगों को एल्गोरिदम लिखना है। यहां पर देखिए आपका ये नोड नंबर 1 है। एक नोड जो होता है वो दो चीजों से मिलकर बनता है। देखिए ये नोड का दो हिस्सा है, एक हिस्से में आपका 15 स्टोर है, 15 स्टोर है और एक हिस्से में 2000 स्टोर है। ठीक, ये जो दो हिस्सा है, पहले वाले को कहते हैं हम लोग डेटा पार्ट, जिसमें 15 स्टोर है, ये डेटा पार्ट कहलाता है, और जो 2000 स्टोर है वो लिंक पार्ट कहलाता है या फिर नेक्स्ट पार्ट कहलाता है। ठीक है, तो जो नोड होता है उस नोड का पहला हिस्सा जो है वो डेटा पार्ट या कभी-कभी हम लोग इन्फो पार्ट भी बोलते हैं, और जो दूसरा पार्ट होता है इसे हम लोग लिंक पार्ट या इसको नेक्स्ट पार्ट या इसको कभी-कभी हम लोग एड्रेस पार्ट भी बोलते हैं। ठीक है, आपने समझ लिया। अब देखिए यहाँ पर ये जो लिंक्ड लिस्ट है इसमें 3 नोड है। यहां पर देखिए जो पहला नोड है इसके बारे में यहां पर 1000 लिखा हुआ है। ठीक है, ये जो है ये इस करेंट नोड का मेमोरी एड्रेस है। आपको याद रखना है कि प्रत्येक नोड का मेमोरी एड्रेस होता है। हम लोग अभी डेप्थ में नहीं जाएंगे, मेमोरी एड्रेस क्या होता है नहीं होता, हम लोग बात की बात है, बस इतना जान लीजिए कि प्रत्येक नोड का जो है वो अपना एड्रेस होता है, खुद का एड्रेस होता है। जैसे इस पहले नोड का एड्रेस 1000 है, दूसरे नोड का एड्रेस 2000 है, तीसरे नोड का एड्रेस यहाँ पर 3000 है। ठीक है, पहला नोड में देखिए, पहले नोड के एड्रेस पार्ट में यानी लिंक पार्ट में सेकेंड नोड का एड्रेस को रखा गया है, देखिए 2000 है ना। उसके बाद जो आपका नोड 2 है इसके एड्रेस पार्ट में हम लोगों ने तीसरे नोड का एड्रेस को यहाँ पर रखा हुआ है। ये आप डॉट डॉट देख रहे हैं, ये ये बता रहा है कि पहले नोड ने, है ना, पहले नोड ने अपने एड्रेस पार्ट में दूसरे नोड का एड्रेस को स्टोर करके रखा है 2000।
और दूसरे नोड ने अपने एड्रेस पार्ट में तीसरे नोड का एड्रेस को स्टोर करके रखा है। और इसी प्रकार से अगर हम लोग यहाँ पर देखें तो ये जो तीसरा नोड है, है ना, तीसरा जो नोड है इसने अगले नोड का एड्रेस यानी कि 4000 को यहाँ पर क्या किया, स्टोर किया है। और आप ये याद रखना कि जो आखिरी नोड होता है, अभी यहाँ पर जो है इस डायग्राम में आप मान के चलिए कि और भी नोड्स हो सकते हैं, है ना, तो जो आखिरी नोड होता है, आखिरी नोड का जो आखिरी नोड मान लीजिए कि यहाँ से जुड़ा हुआ है कोई नोड, ये आखिरी नोड है, ठीक है, इसका एड्रेस मान लीजिए 4000 है, ठीक है, 4000 है, इसमें एड्रेस, इसमें वैल्यू स्टोर है मान लीजिए 40, और अ, इसके आगे कोई भी नोड नहीं है, तो यहाँ पर क्या रहता है, यहाँ पर नल रहता है। ये यही चीज आपको जानना बहुत जरूरी है कि जो आखिरी नोड होता है ना, उसके एड्रेस पार्ट में क्या स्टोर कर रहता है आपका, नल रहता है, क्योंकि आगे ये किसी से कनेक्टेड नहीं है। तो आपको समझ में आ रहा होगा कि जो लिंक्ड लिस्ट होता है वो आपका कलेक्शन ऑफ कनेक्टेड नोड होता है। कनेक्टेड नोड का जो कलेक्शन होता है उसको ही हम लोग लिंक्ड लिस्ट बोलते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए, अगर यहाँ पर कहा जाए कि चलिए हम लोगों को नोड कितना है ये काउंट करना है, तो देखिए जब तक आपको इस लिंक्ड लिस्ट के किसी नोड में के एड्रेस पार्ट में, जब तक आपको इस लिंक्ड लिस्ट के किसी नोड के एड्रेस पार्ट में नल नहीं मिल जाता है तब तक आप गिनते चले जाएं। जैसे कि ये नोड 1 है, ये नोड 2 है, ये नोड 3 है, और ये आपका क्या है नोड, ये आपका नोड 4 है। फिलहाल अभी इस पे गौर मत कीजिएगा, ये जो यहाँ है इस पे भी गौर मत कीजिएगा। तो ये जो है जब तक आपको आ, किसी नोड के एड्रेस पार्ट में नल नहीं मिल जाता है तब तक गिनती करते रहिए, और वही गिनती क्या कहलाएगा, वही गिनती कहलाएगा कि टोटल नंबर ऑफ नोड्स कितने हैं, ठीक है। तो आपको डायग्राम से समझा दिया गया है। अब हम लोग इसका एल्गोरिदम लिखेंगे। आपको एग्जाम में इसका डायग्राम नहीं बनाना है, आपको एल्गोरिदम लिखना है। और जो लोग एल्गोरिदम नहीं जानते वो जान लीजिए, एल्गोरिदम का मतलब होता है किसी प्रॉब्लम के सॉल्यूशन के लिए जो आप फिनिट नंबर ऑफ स्टेप्स लिखते हैं, उन स्टेप्स को कहा जाता है एल्गोरिदम। चलिए यहाँ पर हम लोग आते हैं। देखिए यहाँ पर आपकी सुविधा के लिए मान लीजिए मैंने यहाँ पर 3 नोड वाला एक लिंक लिस्ट बनाया, ठीक। इसका जो एड्रेस पार्ट है, है ना, सभी का जो एड्रेस है, इसका एड्रेस मान लीजिए 1000 है, इसका एड्रेस 2000 है, इसका एड्रेस जो है 3000 है, नोड का है ना, नोड का एड्रेस। इसमें 20 स्टोर है, इसमें 40 स्टोर है, इसमें 80 स्टोर है। पहला जो आपका नोड है इसके एड्रेस पार्ट में अगले नोड का एड्रेस क्या रहता है, स्टोर रहता है, यानी यहाँ 2000 रहेगा, ठीक है। दूसरे नोड में इसके एड्रेस पार्ट में तीसरे नोड का एड्रेस यानी 3000 रहेगा। और जो मेरा आखिरी नोड होता है उसके एड्रेस पार्ट में क्या रहेगा, नल रहेगा, क्योंकि इसके आगे तो और कोई नोड है नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर हो गया आपका नल। हम लोग स्टेप वन में क्या कर रहे हैं, पहले तो यहाँ पर देख लीजिए एल्गोरिथम में क्या लिखा गया है कि algorithm to count number of nodes in a linked list. हम लोग गिनने वाले हैं कि इस लिंक्ड लिस्ट में टोटल कितने नोड हैं। यहाँ पर सेव और फर्स्ट ये हम लोग अभी इस्तेमाल करने वाले हैं। तो save and first are pointers. Save और फर्स्ट क्या है, सेव और फर्स्ट पॉइंटर्स हैं। पॉइंटर्स क्या होता है, पॉइंटर्स एक स्पेशल वेरिएबल होता है जो कि मेमोरी एड्रेस को स्टोर करता है, यानी मेमोरी एड्रेस को स्टोर करने वाले स्पेशल वेरिएबल को हम लोग पॉइंटर बोलते हैं। तो यहाँ पर सेव और फर्स्ट जो है ये दोनों क्या है, ये दोनों पॉइंटर है। स्टेप वन देखिए, काउंट इक्वल टू जीरो। दरअसल काउंट जो है ना ये एक वेरिएबल है, ठीक है, ये एक वेरिएबल है जिसमें हमने क्या स्टोर करके रखा है, जीरो। यही काउंट आपको जो है गिन करके बताएगा कि इस लिंक्ड लिस्ट में टोटल कितने नोड हैं। तो अभी काउंटिंग शुरू नहीं हुआ है इसलिए काउंट में जो है जीरो स्टोर किया है हमने। फिर यहाँ लिखा हुआ है कि save is equal to first. यहाँ पर आपको ये बता दूं कि यहाँ पर फर्स्ट का मतलब क्या है। देखिए फर्स्ट एक पॉइंटर है जिसमें पहले नोड का एड्रेस रहेगा, यानी एक हजार। फर्स्ट एक पॉइंटर है जिसमें पहले नोड का जो एड्रेस है एक हजार वो रहेगा। तो हमने यहाँ पर ये किया कि एक हजार को सेव नाम के पॉइंटर में स्टोर कर दिया, यानी हम लोगों ने सेव नाम के पॉइंटर में क्या स्टोर किया, पहले नोड का एड्रेस एक हजार को स्टोर किया, ठीक। अब स्टेप टू में आइए। स्टेप टू कहता है कि repeat step three until save is not equal to null. आप स्टेप तीन को तब तक दोहराइए जब तक सेव का वैल्यू नल ना हो जाए, जब तक सेव में नल ना आ जाए तब तक आपको स्टेप तीन को दोहराना है। क्या करना है सबसे पहले तो देखिए, अभी सबसे पहले आप चेक कीजिएगा कि सेव में क्या नल है, तो आप बोलेंगे नहीं अभी सेव में नल नहीं है। तो जब तक नल नहीं होता है तब तक काम करना है। तो अभी नल नहीं है तो चलिए काम करते हैं स्टेप थ्री को। क्या काम करते हैं तो कह रहा है कि काउंट का नया वैल्यू बराबर काउंट का पुराना वैल्यू प्लस वन। पुराना वैल्यू मतलब देखिए पुराना वैल्यू तो जीरो है, तो जीरो प्लस वन वन, यानी काउंट का नया वैल्यू क्या हो गया, अपडेट होके वन हो गया, यानी एक, एक नोड का गिनती हो चुका है, ठीक है। साथ ही साथ यहाँ पर यह भी बोलता है स्टेप तीन में दोनों चीजें आएंगे ना, ये भी स्टेप तीन में आएगा और ये भी स्टेप तीन में आएगा। तो ये तो काम आप कर दिए, यहाँ पर आ जाइए। बोलता है कि सेव इक्वल टू, यानी अब सेव में आपको नया चीज स्टोर करना है। क्या स्टोर करना है, तो जो पुराना सेव है ना, यानी एक हजार, एक हजार कहाँ है, यहाँ पर है। अब यहाँ पर आप जो है इसके बारे में नहीं बात कर रहे, यहाँ पे बात कर रहे कि सेव एक्चुअली है कहाँ, हजार कहाँ है, हजार तो इस नोड का एड्रेस है, तो आप यहाँ पर पॉइंट कीजिएगा हजार, यानी यहाँ के बारे में बात कर रहे हैं कि सेव का जो लिंक पार्ट है, देखिए सेव मतलब हजार, ठीक, हजार का ये डेटा पार्ट कहलाएगा और ये हजार का, ये हजार का लिंक पार्ट कहलाएगा। ठीक है, तो हजार के लिंक पार्ट में क्या है, 2000 है। तो वही कह रहा है कि नया सेब बराबर पुराना सेब, यानी हजार का जो लिंक पार्ट है दैट इज 2000, उसको डाल दो। ठीक है, नया सेब में पुराना सेब यानी 1000 का जो लिंक पार्ट है दैट इज 2000, उसको डाल दो। यानी सेब का वैल्यू जो है अपडेट होके क्या हो गया, 2000 हो गया। ठीक, आपने ये किया। फिर आप जाएंगे स्टेप 2 के पास और चेक करेंगे कि सेब में क्या नल तो नहीं आया हुआ है। तो आप बोलेंगे नहीं, सेब में नल नहीं आया हुआ है। तो बोला चलो सेब में नल नहीं आया हुआ है तो चलिए स्टेप 3 के पास चलिए। स्टेप 3 बोलता है काउंट का नया वैल्यू बराबर काउंट का पुराना वैल्यू। तो जस्ट पुराना वैल्यू क्या था, 1 था। तो काउंट का नया वैल्यू बराबर काउंट का पुराना वैल्यू यानी कि 1, और यहाँ पर फिर प्लस 1 है तो 1 प्लस 1 2 हो गया, यानी काउंट का वैल्यू अपडेट होकर क्या हो गया, 2 हो गया। ठीक, इसके बाद आप यहाँ पर फिर से आएंगे, सेब का नया वैल्यू बराबर सेब का पुराना वैल्यू, पुराना वैल्यू यानी 2000। ठीक है, 1000 कट ही चुका है, 1000 हट चुका है ना, तो 2000, 2000 के लिंक पार्ट में क्या है, तो देखिए 2000 का जो लिंक पार्ट है इसमें 3000 है। तो वही बोल रहा है कि सेब का नया वैल्यू बराबर सेब का पुराना वैल्यू का लिंक पार्ट। तो सेब का जो पुराना वैल्यू है 2000, इसका लिंक पार्ट है 3000, उस 3000 को सेब में डाल दो। यानी अब जो है 2000 भी हट गया और इसमें क्या स्टोर हो गया, इसमें 3000 हमने स्टोर करवा लिया। ठीक है, ये वाला काम हो गया। आप यहां से जाएंगे स्टेप 2 के पास, सेव का वैल्यू जो है जब तक आपका नल नहीं हो जाता है। तो देखिए अभी सेव का वैल्यू नल हुआ है नहीं, अभी सेव का वैल्यू नल नहीं हुआ, अभी सेव का वैल्यू 3000 है। चलो ठीक है, सेव का वैल्यू 3000 है। तो फिर से चले जाइए स्टेप 3 के पास। स्टेप 3 क्या बोलता है, काउंट का नया वैल्यू बराबर काउंट का पुराना वैल्यू। पुराना वैल्यू जस्ट 2 था, देखिए पुराना वैल्यू काउंट का क्या था, 2 था। 2 प्लस 1 कितना हो गया, 3 हो गया, यानी काउंट का वैल्यू अपडेट होकर 3 हो गया। ठीक है, तो इस प्रकार से देखिए, आ, अगर आप थोड़ा सा गौर करेंगे तो ये काउंट यानी 3 का गिनती कर लिया, यानी 3 नोड का गिनती कर लिया। ठीक है, तो ये तो काम कर ली, काउंट बढ़ा ली। यहाँ चलते हैं, यहाँ पर, यहाँ पर कहता है सेब का नया वैल्यू बराबर सेब का पुराना वैल्यू। सेब में जस्ट पुराना वैल्यू कितना है, 3000 है। तीन हजार के लिंक पार्ट में क्या है, तो देखिए 3000 के लिंक पार्ट में क्या है, नल है। यानी अब सेब का, सेब में क्या स्टोर कर देना है, पुराना सेब यानी 3000 का लिंक पार्ट, 3000 का लिंक पार्ट यानी नल, यानी सेब में क्या स्टोर कर दे रहे हैं हम लोग यहाँ पर, अब सेब में स्टोर कर दे रहे हैं अब हम लोग यहाँ पर नल। ठीक, अब यहां से जाइए फिर से कहाँ, स्टेप 2 के पास, save not equal to null, save का वैल्यू नल नहीं होना चाहिए। ठीक है, जब तक नहीं रहेगा तब तक काम करो, जैसे सेब में नल आ जाएगा काम को रोक दो। तो देखिए यहाँ पर क्या हो गया, आपका सेब में नल आ गया तो काम रोक देंगे, यानी स्टेप 3 को अब नहीं करना है। अब आप स्टेप 4 के पास जाएंगे और स्टेप 4 क्या बोलता है, रिटर्न काउंट। काउंट का वैल्यू को रिटर्न कीजिए। काउंट में फाइनली क्या आया है, 3 आया है, 3 रिटर्न हो गया। यानी इस एल्गोरिदम ने काउंट करके बताया कि इस लिंक्ड लिस्ट में टोटल कितने नोड है, 3 नोड है। तो आपने देखा भी एक नोड, दो नोड, दूसरा नोड, ये आपका तीसरा नोड, ठीक है। अगला सवाल, what is the role of a database administrator in a database system? किसी डेटाबेस सिस्टम में डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर का क्या रोल होता है? देखिए डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर, इसको शॉर्ट में हम लोग डीबीए बोलते हैं, ठीक है। तो जो डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर होता है ना, उसका जो प्राइमरी जॉब होता है वो इस बात को इंश्योर करता है, है ना, उसका काम होता है इस चीज को इंश्योर करना दैट डेटा इज अवेलेबल, कि डेटाबेस में डेटा अवेलेबल है या नहीं है, है ना, उसको अवेलेबल करवाना। प्रोटेक्टेड फ्रॉम लॉस, डेटा को प्रोटेक्ट करना, डेटा का किसी प्रकार का लॉस ना हो, लॉस ना हो इसके लिए डेटा को प्रोटेक्ट करना। एंड करप्शन, मतलब डेटा करप्ट ना हो जाए, ठीक है। And easily accessible as needed, और जब जरूरत हो तो हम डेटा को एक्सेस कर सके डेटाबेस से। ये सारा जिम्मेवारी जो होता है वो डीबीए के ऊपर होता है। Some of the chief responsibilities that make up the day to day work of a DBA. कुछ और भी खास रिस्पॉन्सिबिलिटी है, कुछ खास जिम्मेवारी है जो कि दिन ब दिन जो है डीबीए को निभाना पड़ता है। पहला, सॉफ्टवेयर इंस्टॉलेशन एंड मेंटेनेंस, ठीक है, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम से संबंधित सॉफ्टवेयर का इंस्टॉलेशन हो चाहे मेंटेनेंस हो, ये डीबीए देखेगा। डेटा का एक्सट्रैक्शन, डेटा का ट्रांसफॉर्मेशन या डेटा का लोडिंग, ये सारा काम जो है डीबीए देखेगा, ठीक है। डेटाबेस का जो बैकअप लेना हो, उसका जो रिकवरी करना हो, वो डीबीए देखेगा। सिक्योरिटी के बारे में बात हो, ऑथेंटिकेशन के बारे में बात हो या ट्रबल शूटिंग के बारे में बात हो, ये सारा काम जो है डीबीए देखेगा। अभी देखिए यहाँ पर जो है आ, ये समझाने में नहीं जा रहा हूँ ऑथेंटिकेशन क्या होता है, ट्रबल शूटिंग क्या होता है, ये एक अलग ही आ, इसका जो है डिटेलिंग है। तो यहाँ पर बस मैंने आपको आंसर बता दिया कि डीबीए का क्या-क्या काम होता है। प्रश्न संख्या नौ, prepare truth table for ABC not plus BC, ठीक है। देखिए ए बी सी, सी पर डैश है या सी पर बार है ना, एक ही बात होता है, प्लस बी सी। तो आपको इसके लिए, इस बूलियन फंक्शन के लिए आप ऐसे कर सकते हैं कि इस बूलियन फंक्शन के लिए या इस बूलियन एक्सप्रेशन के लिए आपको जो है ट्रुथ टेबल बनाना है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इस क्वेश्चन पे आप थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। अगर कहा जाता है कि किसी बूलियन एक्सप्रेशन का आपको जो है ट्रुथ टेबल बनाना है, तो सबसे पहले आप ये देखिए कि उस बूलियन एक्सप्रेशन में कितने अलग तरह के वेरिएबल्स हैं। तो आप यहाँ पर कहेंगे कि यहाँ पर जो वेरिएबल का संख्या है ना, वो वेरिएबल का संख्या तीन है। और अगर आपसे पूछे कौन-कौन, तो आप बताइए ए नाम का वेरिएबल है, बी नाम का वेरिएबल है और सी नाम का वेरिएबल है। दूसरी बात, जब आप ये तय कर लिए या आपने जब देख लिया कि ये जो आपका बूलियन एक्सप्रेशन है ये तीन वेरिएबल वाला है, तो आपको एक टेबल बनाना पड़ेगा, ठीक है। टेबल में एबीसी नाम का तीन कॉलम रहेगा, ठीक है। उसके बाद आपको कि इस टेबल में जो है जीरो वन जीरो वन आप भरा हुआ यहाँ पर देख रहे हैं, ये कितना भर रहे हैं, कैसे भर रहे हैं, उसका जानकारी ले लीजिए। यहाँ पर एक फार्मूला चलता है टू द पावर एन का, where N is the number of variable, ठीक है। तो कितना वेरिएबल है, थ्री वेरिएबल है, तो टू द पावर थ्री यानी कितना, आठ हो गया। अब आपको जो है आठ कॉम्बिनेशन जो है आपको लेना होगा। सबसे पहले हम लोग यहाँ से इधर से भरते हैं सी की तरफ से, है ना। पहले अभी इधर ध्यान देंगे, इधर के बारे में थोड़ी देर में बाद में ध्यान देंगे। सी नाम के कॉलम में आपको सिंगल जीरो सिंगल वन आठ बार भरना है, सिंगल जीरो सिंगल वन, है ना, इस प्रकार से कितनी बार, आठ बार। उसके बाद आप बी के पास चले जाइए, ये जो सिंगल जीरो सिंगल वन था इसको डबल कर दीजिए, double zero double one double zero double one. फिर आप ए वाले कॉलम में चले जाइए और आप इसका भी डबल कर दीजिए, यानी कि दो जीरो था आप कीजिए, दो का दोगुना चार जीरो और फिर चार वन, ठीक है। इस तरीके से आप जो है आ, सारा कॉम्बिनेशन भर दीजिए ए बी सी का। अब अगला काम क्या होगा, अगला काम आपका ये होगा, आप देख रहे हैं कि यहाँ पर जो है एक सी नॉट का हमको रिक्वायरमेंट पड़ेगा, ठीक है, सी नॉट का। तो आप एक कॉलम सी नॉट ले लीजिए। तो सी नॉट क्या होता है, सिंपली सी का कंप्लीमेंट होता है। सी का वैल्यू जीरो है तो सी का कंप्लीमेंट या सी नॉट क्या हो जाएगा, जीरो का उल्टा वन हो जाएगा, ठीक है। वन का उल्टा जीरो, जीरो का उल्टा वन, वन का उल्टा जीरो, जीरो का उल्टा वन, वन का रिवर्स जो है जीरो और जीरो का रिवर्स वन और वन का रिवर्स जीरो। उल्टा बोल रहे हैं, अपोजिट बोल रहे हैं, रिवर्स बोल रहे हैं, आप समझ जाओ। अब आप यहाँ जो है इस टर्म पे फोकस करेंगे, ए बी सी नॉट, ठीक है, ए बी सी नॉट गुना करना है ए बी सी नॉट को, तो ये कॉलम, इस कॉलम और सी नॉट, इस कॉलम के डेटा को मल्टीप्लाई करना है, यानी zero into zero into one. आप जानते हो कि मल्टीप्लीकेशन में जीरो अगर आ गया तो वो टर्म जीरो हो जाता है, तो जीरो हो गया। यहाँ पर zero into zero into zero तो जीरो हो गया, ठीक है। Zero into one into one तो जीरो हो गया, क्योंकि इनपुट में एक भी जीरो दिख गया ना तो आउटपुट जीरो हो जाता है। तो यहाँ भी जीरो है तो जीरो, यहाँ पर वन है लेकिन यहाँ पर फिर जीरो है, ठीक है, तो जीरो हो गया। यहाँ पर वन, यहाँ पर जीरो, यहाँ पर जीरो तो जीरो हो गया। यहाँ वन, यहाँ वन और यहाँ भी वन। अगर सारा इनपुट वन होता है ना तभी एंड में, एंड मतलब गुना में, तभी गुना में क्या मिलता है आपको, वन मिलता है, इसलिए यहाँ पर वन है। उसके बाद यहाँ वन इंटू वन इंटू यहाँ पर जीरो, तो यहाँ पर जीरो हो गया। तो आपने ए बी सी नॉट का यहाँ पर लिख लिया। अब आपको बी सी निकालना है। बी सी निकालना आसान है, कैसे, तो इन दोनों को बी और सी कॉलम के डेटा को आप मल्टीप्लाई कीजिए, जीरो इंटू जीरो जीरो है ना, मल्टीप्लीकेशन का तो रूल तो जानती हैं, जीरो से मल्टीप्लाई होकर के जीरो हो जाता है, तो यहाँ भी जीरो है, वन इंटू जीरो भी आपका जीरो है, है ना, वन इंटू वन यहाँ पर वन हो गया, दोनों वन तो one, zero into zero zero हो गया, जीरो इंटू वन जो है जीरो हो गया, वन इंटू जीरो जीरो हो गया और वन इंटू वन वन हो गया। अब देखिए ये भी निकल गया यहाँ पर, ठीक, और ये भी निकल गया यहाँ पर। इनको क्या करना है, जोड़ना है, ठीक है, यानी कि इन दोनों को क्या करना है, जोड़ना है।
जोड़ने का रूल आप जानते ही हैं कि जोड़ने में अगर एक भी वन हो गया तो आउटपुट वन हो जाता है। तो फिलहाल यहाँ पर दोनों में से दोनों जीरो है, तो zero plus zero zero, zero plus zero zero, zero plus zero zero, zero plus one one, one, zero plus zero zero, zero plus zero zero, one plus zero one और जीरो प्लस वन वन। ये है आपका फाइनल आउटपुट। ठीक है, तो इस तरीके से आपको ट्रूथ टेबल बनाना सीखना है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस तरह के और भी क्वेश्चंस का आप जो है प्रैक्टिस कीजिएगा, बुक से कीजिएगा, सैंपल पेपर से कीजिएगा या गेस्ट पेपर से कीजिएगा, जहां से भी करना है आप कीजिएगा। तो मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, जिसके नेक्स्ट पार्ट में बाकी के क्वेश्चंस को हम लोग कवर करेंगे। तब तक के लिए थैंक यू।